जैसा कि दोस्तों आपको मालूम होगा कि मैं अमूमन उत्रखंड और हिमाली राज्यों की बात करता हूँ और यहां के सभी जानकारी में आपके साथ साजा करता हूँ जब हम बात करते हैं वफादारी की, बुद्धी मानी की और तागत की तो दोस्तों सबसे पहले नाम आता है हमारे हमारे हमाले छेतर में पाए जाने वाला भोटिया डोग की जी हाँ दोस्तों आपको बता दें कि तिबतन मेश्टिव की ही एक परजाती है जिसे बोटियो कुता कहते हैं जो अधिकतर बूरे और काले रंकी होते हैं जो बेड बकरों के जुंड को अकेली ही गाइड कर सकते हैं और बाग और तेंदों से भिलकर भी उनकी रक्षा करते है दोस्तों आपको बता दें कि तिबतन मेश्टिव बले ही जिम का बोडी बिल्डर क्यों ना हो लेकिन बोटिया डोग भी अखाने का पहलवान माना जाता है जो अपने काम के लिए मसूर है और आपको बता दें कि ये जितने सांध सुभाव के होते हैं उतने ही काफी अक्रा करते हैं और उच्छे माले छेत्रों में जब चारवा है छेचे मेने के लिए भेर बक्रियों को अपने साथ चराने के लिए ले जाते हैं तो उनकी सुरक्षा का जिम्मा भी इन्हीं भोट्या कुत्तों के हातों में होता है और जरूरत पढ़ने पर ये बागण तेंद्यों से भीड़कर भी उनकी रक्षा करते हैं और आपको बता दें कि यतने खतरनाक होते हैं कि कई बार इन्होंने अकेली ही तेंद्यों को परास्त कर रखा जिसके खवर सामने आई है और दोस्तों इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वैसे तो आज कई तरह की नसले कुत्त हो कि आज इस दुनिया में लेकिन हमारे उत्रखंड के हिमाले छित्रों में पाये जाने वाले भोटिया कुत्ता इन सबसे अलग है और इनकी सबसे बड़ी खास्यत यह है कि ये रात के समय में एक ही दिसा में मुह करके नहीं सोते हैं एक का मुह अगर उत्तर दिसा की तरफ है उस पर धारदारवार करते हैं और आपको मैं बताना चाहता हूं कि अगर आप एक घर की रक्षा करने के लिए या जंगली जानवरों से रक्षा करने के लिए या फिर खेतों को बचाना है तो यहां अबल दर्जा का कुत्ता और आपको मैं बता दूं कि इसको लेने के ल दोस्तों इस वीडियो को हम यही समाप्त करते हैं अगर आपके इस बारे में कोई राय है तो आप हमें कमन करके जरूर बता सकते हैं फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नई जानकरी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद